hello फ्रेंड, एक बार फिर से आप सबका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि पथरी को है जो आप किस तरीके से पहचान सकते हो। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो फ्रेंड्स, बताते हैं कि किस तरीके से पेट में होने वाली पथरी को आप पहचानो, क्योंकि जब हम पथरी होने के लक्षण को पहचान लेते हैं तो उनका इलाज भी हमें जो बहुत ही जल्दी करवा सकते हैं। तो इस बारे में आपको जानकारी होना बहुत ही ज़रूरी है। तो आप लोगों को अच्छे से बताते हैं कि वो कौन-कौन से लक्षण हैं जिनसे आप पहचान सकते हो। पहला लक्षण है जो हम आपको बता रहे हैं, सामान्य पथरी की बीमारी 30 से 40 साल की उम्र में और महिलाओं की तुलना में पुरुषों में 3 से 4 गुना है जो अधिक देखी जाती है। दूसरा लक्षण है, कई बार पथरी का निदान अनायास ही हो जाता है। इन मरीजों में पथरी के होने का कोई लक्षण नहीं दिखता है, उसे साइलेंट स्टोन कहते हैं। तीसरा लक्षण यह है कि पीठ और पेट में है जो बहुत ज़्यादा दर्द होता है, यह दर्द है जो लगातार होता रहता है। चौथा कारण यह है कि उल्टी, उबकाई आना, ये प्रॉब्लम भी है जो जिनको पथरी होती है उनके साथ ज़्यादा होती है। साथ में पांचवें है जो लक्षण की बात करें तो उनमें है जो पेशाब में है जो जलन होने लग जाती है। और छठे लक्षण की बात करें तो पेशाब में खून भी आ जाता है। आगे हम बात करें तो पेशाब में बार बार संक्रमण का होना, अचानक है जो पेशाब बंद हो जाना, ये सब है जो पथरी है जो जिनको पथरी की प्रॉब्लम होती है उनमें है जो ये लक्षण दिखाई देते हैं। और लास्ट है जो लक्षण की हम बात करें तो पेट में दर्द के साथ साथ लाल पेशाब होना भी है जो मुख्य कारण है पथरी के। तो दोस्तों, जिन भी लोगों के साथ है जो ऐसे लक्षण दिखाई दे तो जल्द से जल्द उनको है जो डॉक्टर को दिखाना चाहिए, इस बारे में सलाह लेनी चाहिए ताकि इस बीमारी से जो जल्द से जल्द बचा जा सके। और यदि आप लोगों को हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करना। Thank you so much all friends.